हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X100 Android mobile phone में आप अपने ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि जब भी हम अपने मोबाइल फोन के ब्लूटूथ को किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ हम कनेक्ट करते हैं तो हमारे फोन का ब्लूटूथ दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट नहीं हो पाता है। तो इस ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले ब्लूटूथ को बंद कर देना है, ठीक है ना। और आपको जो है अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन हो जाएगा, ये वाला। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फोन की नेटवर्क सेटिंग ठीक से काम नहीं करती, जिसके कारण ब्लूटूथ में कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च ये सर्च आइकन है ना, सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन शो होगा, इसे टैप कर लेना है। आपको जो इस पेज में रीसेट ऑप्शन की सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है, ठीक है। आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड से रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में यहाँ पे अपने फोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक कर देना है। आपको नेक्स्ट पेज में जो है सबसे नीचे रीसेट सेटिंग का ऑप्शन दोबारा टैप कर देना है। तो आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगला काम आपको करना है क्या है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड में ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है, ठीक है। इसके अंदर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन ये शो होगा, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे erase all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपने मोबाइल फोन को वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसकी वजह से आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।